Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज इस वीडियो में मैं आपको Azure backup के बारे में बताऊंगा। तो अभी तक हमने जो टॉपिक कवर करे हैं वो था Azure का पोर्टल का ओवरव्यू हो गया हमारा, Azure virtual machine हो गई हमारी कंप्लीट, और उसके बाद फिर हमारा Azure virtual network हो गया है, फिर Azure availability options हमारे कंप्लीट हो गए हैं, और अब चलते हैं हम Azure backup की तरफ। ओके, तो गाइज Backup क्या है? अभी जैसे आप ऑन प्रेमिसेस में Backup लेते थे, राइट, आप कोई भी फाइल सर्वर है या कोई भी आपका डेटाबेस सर्वर है या एप्लीकेशन चल रहा है तो आप उसका Backup लेते थे, राइट। इन केस अगर आपका कुछ सर्वर क्रैश हो जाता है या डेटा लॉस हो जाता है तो आप जो है उसके लिए Backup लेते हो ताकि आप रिस्टोर कर सको। तो उसी तरह जो है Azure में भी आप Backup ले सकते हो, और जो कि Backup जो है मैंडेटरी है, आप चाहे प्रोडक्शन इन्वायरमेंट में यूज़ करो या कोई भी इन्वायरमेंट यूज़ करो, अगर आपका क्रिटिकल डेटा है या क्रिटिकल एप्लीकेशन है या क्रिटिकल डेटाबेस है तो आपको Backup लेना ही लेना है, चाहे कुछ भी हो। ओके, तो जैसे कि मैंने बोला Azure में भी आप Backup ले सकते हो। अब Backup आप किस किस चीज़ का ले सकते हो? आप Backup जो है Azure virtual machine का ले सकते हो, सीक्वल डेटाबेस का Backup ले सकते हो, और ऑन प्रेमिसेस में जो सर्वर्स हैं, चाहे वो VMware server हो या हाइपर वी हो या फिर फिजिकल सर्वर हो, उनका भी आप Backup ले सकते हो। ओके, दूसरा ये है कि Azure backup जो सर्विस है उसके थ्रू आप फाइल लेवल Backup ले सकते हो, डिस्क लेवल का Backup ले सकते हो और पूरे वर्चुअल मशीन का भी Backup ले सकते हो। ओके, तो गाइज अब Azure में जो Backup लेने की सर्विस है उसे बोलते हैं हम रिकवरी सर्विस वॉल्ट, जिसको कि हम शॉर्ट में आर एस वी भी बोलते हैं, रिकवरी सर्विस वॉल्ट। ओके, तो अभी नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि इसका कॉन्फ़िगरेशन, Azure backup का कॉन्फ़िगरेशन में क्या-क्या पॉइंट्स हैं। तो Azure backup में हम लोग क्या-क्या कॉन्फ़िगर कर सकते हैं? आप Backup पॉलिसी कॉन्फ़िगर कर सकते हो और शेड्यूल टाइम और डेट सेट कर सकते हो। आप रिटेंशन पीरियड आप डिफाइन कर सकते हो कि आपको कितने साल तक या कितने महीने तक या कितने दिन तक आपको जो है Backup को रिटेन करना है। Backup फ्रीक्वेंसी आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो। आप Backup पे अलर्ट कॉन्फ़िगर कर सकते हो कि आपका जैसे Backup कंप्लीट हो गया तो उसका अलर्ट आना चाहिए, या फिर फेल हो गया तो उसका अलर्ट आना चाहिए। ओके, दूसरा इसमें क्या है रिस्टोरेशन के पार्ट में कि आप फाइल रिस्टोर कर सकते हो, फोल्डर रिस्टोर कर सकते हो, पूरे वर्चुअल मशीन को रिस्टोर कर सकते हो आप, या फिर आप डिस्क को भी रिस्टोर कर सकते हो। ओके, तो अगला पॉइंट क्या है Azure backup में कि ये एक ऑटोमेटिक स्टोरेज मैनेजमेंट है। यानी कि इसका मतलब क्या है कि जैसे ऑन प्रेमिसेस में आपको फिजिकल स्टोरेज बॉक्स खरीदना होता था या राइट, या फिर टेप ड्राइव खरीदना होता था जिसमें आप जो है टेप ड्राइव के थ्रू आप Backup लेते थे, तो इसमें आपको कोई हार्डवेयर का कॉस्ट नहीं देना। ओके, आपको जो है सिंपल सा रिकवरी सर्विस वॉल्ट में सर्विस क्रिएट करके और Backup कॉन्फ़िगर करना है। दूसरा इसमें बेनिफिट क्या है कि आपको मल्टीपल स्टोरेज रेप्लिकेशन प्रोवाइड हो रहा है। अब मल्टीपल स्टोरेज रेप्लिकेशन मतलब यहाँ पर दो टाइप की रेप्लिकेशन होती है Backup की, रिडंडेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, एक है आपका एल आर एस, इसका मतलब है लोकल रिडंडेंट स्टोरेज, और दूसरा है जी आर एस यानी कि जियो रिडंडेंट स्टोरेज। तो ये दोनों रेप्लिकेशन क्या करती हैं, तो चलिए मैं आपको एक डायग्राम से समझाता हूँ कि एल आर एस और जी आर एस में फ़र्क क्या है।
तो ये देखिए, ये मेरा डायग्राम है। तो ये जो है मैं इसको यहाँ पर लिख देता हूँ एल आर एस, और ये वाला जो मेरा कंसेप्ट है ये जी आर एस का। ओके, तो अभी एल आर एस अगर आप रेप्लिकेशन चूज़ करते हो, जो कि एल आर एस जो है सस्ता भी है और जी आर एस इससे थोड़ा महंगा है। अब वो महंगा और सस्ता क्यों है उसका डिफरेंस हम देखते हैं कि ये मान लो आपने एक इंडिया रीजन में आपने जो है let's say west India region में, इंडिया में वेस्ट इंडिया रीजन के अंदर आपने रिकवरी सर्विस वॉल्ट कॉन्फ़िगर किया, ये क्रिएट किया है। ओके, तो अब एल आर एस अगर आप रेप्लिकेशन टाइप सेलेक्ट करते हो तो इसमें क्या होता है कि आपका इस रीजन में, इंडिया रीजन में हमारे पास तीन रीजन है, जैसे कि एक वेस्ट इंडिया है, साउथ इंडिया है और सेंट्रल इंडिया है। तो मान लो अगर आपने वेस्ट इंडिया में कॉन्फ़िगर किया और रेप्लिकेशन टाइप आपने एल आर एस चूज़ किया है तो आपका तीन कॉपीज क्रिएट होंगी इस पर्टिकुलर डेटा सेंटर में, यानी कि इंडिया के अंदर वेस्ट इंडिया में जो डेटा सेंटर है उसी डेटा सेंटर में सिर्फ तीन कॉपीज क्रिएट होंगी अलग-अलग फिजिकल बॉक्स में या जो बैकएंड में उनका डेटा सेंटर में मैग्नेटिक या फिर सॉरी टेप ड्राइव्स लगे वहाँ पर तीन कॉपीज सेव होंगी। तो उस केस में क्या होगा कि अगर मान लो उनके डेटा सेंटर में, माइक्रोसॉफ्ट के डेटा सेंटर में अगर एक टेप डिवाइस या हार्डवेयर जो फिजिकल डिवाइस है जहाँ पर एक्चुअली में जो स्टोरेज जो उनका बैकएंड में लगा हुआ है वहाँ पर अगर वो स्टोरेज क्रैश हो जाता है तो आपका जो है दूसरे स्टोरेज बॉक्स से टेप, टेप बॉक्स से आपका डेटा रिकवर हो सकता है। लेकिन मान लो अगर आपका ये जो वेस्ट इंडिया का जो डेटा सेंटर है यही पूरा क्रैश हो गया, ये पूरा अगर मान लो ये पूरा क्रैश हो गया तो आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचा, तो आप डेटा रिकवर नहीं कर पाओगे। ओके, तो एल आर एस में क्या है कि आपका तीन कॉपीज़ वो सेव करता है अलग-अलग टेप ड्राइव्स में कह सकते हो या फिर आप स्टोरेज, क्योंकि बैकएंड में जो है रिकवरी सर्विस वोल्ट बैकएंड में स्टोरेज बॉक्स यूज़ करता है, स्टोरेज डिवाइस यूज़ करता है। ओके, तो बैकएंड में जो भी स्टोरेज लगा होगा वो ज़्यादा से ज़्यादा तीन कॉपीज़ ही सेव करेगा। अगर आपका एक क्रैश होता है तो दूसरे से आप जो है बैकअप रिकवर कर सकते हो। अगर दूसरा भी क्रैश हो गया माइक्रोसॉफ्ट के डेटा सेंटर में तो तीसरे से आप रिकवर कर सकते हो, लेकिन वो रहेगा सेम डेटा सेंटर के अंदर। ओके, अगर मान लो पूरा डेटा सेंटर ही डाउन हो गया तो आपका डेटा बैकअप रिकवर आप नहीं कर सकते। तो ये था एल आर एस के बारे में, इसीलिए सस्ता है क्योंकि इसका एक ही रीजन, एक ही डेटा सेंटर के अंदर तीन कॉपी सेव हो रही हैं। अब चलते हैं जी आर एस के ऊपर। तो जी आर एस का फुल फॉर्म है जियो रिडंडेंट स्टोरेज। अब ये थोड़ा इससे थोड़ा महंगा है, इसका प्राइसिंग थोड़ा महंगा है। कैसा है, ये मेरा एक इंडिया रीजन है। इंडिया रीजन में जैसे कि मैंने बोला तीन रीजन है हमारे पास, वेस्ट इंडिया, साउथ इंडिया और सेंट्रल इंडिया। <coughs> तो अगर आप रिकवरी सर्विस वॉल्ट कॉन्फ़िगर करते हो और उसमें जी आर एस आप रेप्लिकेशन टाइप सेलेक्ट करते हो तो इसमें आपका तीन कॉपी सेव होंगी, लेकिन तीन अलग-अलग डेटा सेंटर में होंगी। ओके, और ये दोनों, ये तीनों कॉपीज़ जो है आपस में सिंक करते रहेंगे, सिंक्रोनाइज होता रहेगा इनके बीच में आपस में। वो जो है सिंक्रोनाइजेशन का ये सब जो काम है ये माइक्रोसॉफ्ट का काम है, हमारे पास इसके एक्सेस नहीं है सिंक्रोनाइजेशन के लिए। हमें सिर्फ रेप्लिकेशन टाइप जी आर एस सेलेक्ट करना है।
बस हमें कंसेप्ट पता होना चाहिए कि जीआरएस में हमारी तीन कॉपी सेव हो रही है, लेकिन तीन अलग अलग डेटा सेंटर में अलग अलग रीजन में। तो इन केस अगर आपका ये रीजन डाउन होता है तो आपका दूसरे रीजन से बैकअप आप रिकवर कर सकते हो। अगर दोनों डेटा सेंटर डाउन हो गए तो आप तीसरे डेटा सेंटर से आप बैकअप अपना रिकवर कर सकते हो। ओके, तो गाइज ये था एल आर एस रेप्लिकेशन और जी आर एस रेप्लिकेशन के बारे में। अब चलते हैं इसमें नेटवर्क सिक्योरिटी का। तो नेटवर्क सिक्योरिटी क्या होता है, जो भी बैकअप आपके सर्वर से रिकवरी सर्विस वॉल्ट में जाके आप बैकअप लेते हो, वो सारे के सारे जो है एडवांस इंक्रिप्शन स्टेटस जो आपका रहता है, ए एस ई बोलते हैं जिसे, A S E two fifty six, वो जो इंक्रिप्शन मेथड है उससे जो है आपका बैकअप इंक्रिप्ट होता है और बैकअप जो जाता है आपका ओवर द इंटरनेट जाता है रिकवरी सर्विस वॉल्ट में विद H T T P S, यानी कि H T T P S link से आपका जो है बैकअप सर्वर से रिकवरी सर्विस वॉल्ट में जाता है और सारे का सारा जो भी बैकअप है वो जो है इनक्रिप्टेड मोड में जाता है, इनक्रिप्ट होके जाता है और माइक्रोसॉफ्ट उसको डिक्रिप्ट नहीं कर सकता किसी भी हालत में। ओके, तो गाइज ये था इसका कुछ, अ, कुछ कॉन्फ़िगरेशन पॉइंट्स। अब चलते हैं <coughs> सॉफ्ट डिलीट के ऊपर। अब कॉन्फ़िगरेशन में एक फीचर और है सॉफ्ट डिलीट, यानी कि अभी माइक्रो जब आप रिकवरी सर्विस वॉल्ट कॉन्फ़िगर करते हो तो बाय डिफॉल्ट आपको थर्टी डेज का रिटेंशन पीरियड देता है या रिटेंशन पॉलिसी डिफाइन रहता है, जो कि आप अपनी चॉइस के हिसाब से या अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो। इसमें एक और ऑप्शन है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट जो है माइक्रोसॉफ्ट ये करके रखता है, इनेबल करके रखता है, वो है सॉफ्ट डिलीट का ऑप्शन। सॉफ्ट डिलीट का ऑप्शन का मतलब क्या है कि अगर मान लो आपने बैकअप इंटेंशनली या फिर अनइंटेंशनली जानबूझ के या फिर गलती से अगर आपने बैकअप डिलीट कर दिया, जो भी आप बैकअप कॉन्फ़िगर करोगे, चाहे वो Azure वीएम के लिए करो या ऑन प्रेमिसेस सर्वर के लिए करो, अगर मान लो गलती से वो डिलीट हो गया है या फिर आपने डिलीट कर दिया है, तो भी आपका जो है सॉफ्ट डिलीट का जो फीचर है वो बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल रखता है माइक्रोसॉफ्ट। और वो सॉफ्ट डिलीट का मतलब क्या है कि अगर आपने बैकअप डिलीट कर दिया तो आपका चौदह दिन के लिए वो रिटेंशन पीरियड में रहेगा, यानी कि चौदह दिन के अंदर अंदर आप उस बैकअप को रिकवर कर सकते हो, इनेबल कर सकते हो और फिर से जो है बैकअप को कंटिन्यू कर सकते हो। तो अगर आपने वो सॉफ्ट डिलीट का फीचर डिसेबल कर दिया और डिसेबल करने के बाद आपने बैकअप डिलीट कर दिया तो आपका पूरा का पूरा बैकअप पूरा डिलीट हो जाएगा और रिकवरी का कोई चांस नहीं रहेगा। तो इसीलिए माइक्रोसॉफ्ट जो है उसको हिडन रखता है। हालाँकि हम उसको चेंज कर सकते हैं, जो कि मैं आप, आप, आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट माइक्रोसॉफ्ट उसको इनेबल रखता है ताकि इन केस अगर कस्टमर से जानबूझ के या गलती से बैकअप डिलीट हो गया तो वो 14 डेज़ के अंदर अंदर उस बैकअप को फिर से रिकवर कर सकता है, इनेबल कर सकता है और अपने बैकअप को कंटिन्यू कर सकता है। ओके, अब अगला स्टेप है कि बैकअप कितने टाइप के हैं। Azure में बैकअप तीन टाइप के हैं। एक है आपका Azure वीएम Backup, यानी कि जो है आप Azure की जो वर्चुअल मशीन है उनका बैकअप ले सकते हो। ओके, जो भी Azure में वर्चुअल मशीन है उनका बैकअप ले सकते हो, चाहे वो फाइल्स हो, फोल्डर हो, ऑपरेटिंग सिस्टम हो या डिस्क हो, उसका बैकअप ले सकते हो। ओके, तीसरा है आप, दूसरा है आपका मैप्स। शॉर्ट में इसको मैप्स बोलते हैं, जिसे कि हम कहते हैं माइक्रोसॉफ्ट Azure Backup सर्वर। अब ये ऑप्शन आप तब यूज़ कर सकते हो अगर आपके ऑन प्रेमिसेस में बहुत सारे फिजिकल सर्वर्स पड़े हुए हैं या फिर वीएमवेयर के सर्वर्स पड़े हैं और आप उन सर्वर्स का बैकअप जो है Azure में लेना चाहते हो, तो आपको मैप्स करके एक सर्वर बनाना पड़ेगा। यानी कि इसमें क्या होता है कि आपको ऑन प्रेमिसेस एनवायरनमेंट में मान लो लेट से आपके hundred V Ms, hundred V M ware machine हैं या फिर फिजिकल सर्वर्स हैं, तो आपको एक सर्वर पे और खर्चा करना पड़ता है ऑन प्रेमिसेस में। उस सर्वर के अंदर आप माइक्रोसॉफ्ट Azure Backup सर्वर का एक ई एक्स ई आता है, डाउनलोड कर सकते हो Azure की साइट से। वहाँ से डाउनलोड करके वो उस सर्वर पे जो सर्वर आप बनाओगे इसके लिए, उसमें कोई तो विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम डालो और उसमें जो है ये ई एक्स ई इंस्टॉल करो और उस ई एक्स ई इंस्टॉल करने के बाद आप उसको एक बैकअप सर्वर बनाओ। यानी कि आप बैकअप सर्वर बना दिया, अब जो भी बैकअप होंगे आप सारे सारे फिजिकल सर्वर्स का या वीएमवेयर सर्वर्स का उस बैकअप सर्वर में कॉन्फ़िगर करो। क्या होगा कि अब जो भी हंड्रेड सर्वर्स रहेंगे वो सारा बैकअप जाएगा आपके बैकअप सर्वर के पास और बैकअप सर्वर से फिर ओवर द इंटरनेट जाएगा Azure में रिकवरी सर्विस वॉल्ट के पास। ओके, अगला ऑप्शन है आपका मार्स, जिसे कि हम कहते हैं माइक्रोसॉफ्ट Azure रिकवरी सर्विस। अब मार्स क्या है, ये भी आपका ऑन प्रेमिसेस के सर्वर्स का बैकअप लेने के लिए होता है, लेकिन आप इसको अगर आपके ऑन प्रेमिसेस में लेट से चार, पाँच या मैक्सिमम दस फिजिकल सर्वर्स पड़े हुए हैं और आप उनका बैकअप सर्वर सॉरी आप उनका बैकअप लेना चाहते हो Azure में आ, बिना कोई एडिशनल खर्चा करे या फिर कोई एडिशनल सर्वर बनाए हुए, तो आप जो है मार्स सर्विस यूज़ कर सकते हो। मार्स में क्या होता है कि Azure आपको एक एजेंट, एक ई एक्स ई देता है। वो ई एक्स ई क्या रहता है, एक एजेंट रहता है, यानी कि बैकअप का एक एजेंट रहता है जो कि आप इंडिविजुअल सर्वर के ऊपर डालते हो। ओके, तो कहने का मतलब यह है कि मार्स में एक एजेंट होता है जो आप हर एक फिजिकल सर्वर के ऊपर डालोगे और वो एजेंट क्या करेगा, उस एजेंट के through directly over the internet आपका जाएगा कहाँ, Azure में रिकवरी सर्विस वॉल्ट के ऊपर, वहाँ उसके थ्रू आपका बैकअप होगा। तो इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है मार्स और मैप्स में। मार्स और मैप्स दोनों ही ऑन प्रेमिसेस एनवायरनमेंट में जो भी सर्वर्स है उनका बैकअप लेने के लिए यूज़ होता है, लेकिन फ़र्क क्या है कि मैप्स आप मल्टीपल फिजिकल सर्वर्स हैं या आपके पास ऑन प्रेमिसेस में बहुत सारे सर्वर्स पड़े हुए हैं और उसका बैकअप लेना है, तो उसका बेस्ट सॉल्यूशन ये है कि आप एक सर्वर और बनाओ, विंडोज़ का कोई ऑपरेटिंग सिस्टम डालो 2016 या 2019, उसके अंदर MABS Microsoft Azure backup server का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करो और क्या होगा कि जो भी मशीन होंगी वो सारे के सारे बैकअप जाएगा किस पे, Azure backup server पे, और उसके बाद वहाँ से इंटरनेट के ओवर द इंटरनेट आपका H T T P S link के थ्रू रिकवरी सर्विस वॉल्ट में जाता है। ओके, तो इसके लिए क्या है, हर एक सर्वर पे आपको एजेंट इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ एक मशीन बनाना है और उसमें बैकअप सर्वर का सॉफ्टवेयर डालना है। मार्स में क्या होता है कि ये एक बहुत ही, अगर आपके पास बहुत कम ऑन प्रेमिसेस में सर्वर्स हैं तो आप उसके लिए क्या करो, अलग से मैप्स की तरह जो है अलग से सर्वर बनाने की, बनाने की जगह आप एजेंट डाउनलोड करो और हर एक इंडिविजुअल लेट से आपके पास दस सर्वर हैं तो दस सर्वर पे एजेंट इंस्टॉल करो और वो एजेंट क्या करेगा, over the H T T P S link over the internet आपका जो है रिकवरी सर्विस वॉल्ट पे आपका बैकअप स्टार्ट करेगा। ओके, तो गाइज ये था Azure backup के कॉन्फ़िगरेशन के बारे में, टाइप ऑफ बैकअप्स के बारे में, रेप्लिकेशन के बारे में कि क्या-क्या टाइप के रेप्लिकेशंस हैं और क्या-क्या हम बैकअप ले सकते हैं। अब आते हैं इसके प्राइसिंग के ऊपर। ओके, तो मैं प्राइसिंग के लिए जो है मैंने यहाँ पर ये खोला हुआ है प्राइसिंग मॉडल इसका। तो ये देखिए, रिकवरी सर्विस वॉल्ट में अगर वो बोलते हैं अगर आपका वर्चुअल मशीन का जो साइज़ है वो फिफ्टी जी बी या उससे कम का है तो आपका जो है फाइव डॉलर लगेगा, प्लस स्टोरेज का जो कंजम्पशन लगेगा। स्टोरेज क्यों लिखा है, जैसे कि मैंने बताया इस, इस थोड़ी देर पहले कि रिकवरी सर्विस वॉल्ट जो है बैकअप में आपका स्टोरेज में ब्लॉब सर्विस यूज़ करता है। तो स्टोरेज में ब्लॉब सर्विस क्या होता है ये मैं आपको स्टोरेज के वीडियोस में बताऊंगा, बट फिलहाल इतना ध्यान रखिए कि recovery service vault backup backend में आपका जो है स्टोरेज यूज़ करता है। तो इसीलिए जो है ये अलग-अलग इंस्टेंस है। इंस्टेंस मतलब आपके सर्वर्स का साइज़ क्या है, अगर पचास जी बी या उससे कम का है तो आपका इतना कॉस्ट आएगा, और पचास जी बी से ज़्यादा और फाइव हंड्रेड जी बी से कम है तो इतना कॉस्ट आएगा। ओके, उसी तरह आपका बैकअप का जो स्टोरेज है वो स्टोरेज का कॉस्ट क्या है, ये आपका storage in G B per month दिया हुआ है कि एल आर एस है, जी आर एस है और आर ए जी आर एस क्या है, ये अलग-अलग रेप्लिकेशन टाइप्स हैं। तो जो है इसमें क्या होगा कि आपका स्टोरेज का साइज़ क्या होगा कि पर जी बी के हिसाब से कितना डॉलर लेगा। तो ये आपका प्राइसिंग है जो कि आप Azure में गूगल में सर्च मार के Azure backup प्राइसिंग आप सर्च मार के चेक कर सकते हो। ओके, तो गाइज़ ये था Azure backup के ऊपर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको कुछ लगता है कि कुछ मिस है तो आप कमेंट कीजिए, मैं वीडियो में आने वाले वीडियोस में उसको कवर करूँगा। ओके, तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। So thanks for watching this video.